आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistr, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में दे रखा है कि let the distance between the plane three x plus four y plus five z plus c one is equal to zero and this, ठीक है। तो ये दो प्लेन है, इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो टू रूट टू दे रखा है। सी वन सी टू हमारा क्या है, होल नंबर है, ओके। तो बोला है number of possibleordered pairs of c one और सी टू क्या कितने हो सकते हैं, तो एम हो सकते हैं, ये हमें दे रखा है। तो एम बाय सेवन का वैल्यू हमसे पूछा गया है। तो देखो अगर एक जनरल इक्वेशन अपन बात करें प्लेन का तो वो क्या होता है हमारा, तो a x plus b y plus c z plus d is equal to zero. अब देखो ये जो प्लेन है, ये प्लेन, ठीक है, फर्स्ट ये प्लेन है, सेकंड हमारा ये प्लेन है, इसमें एक्स वाई जेड का कोफिशिएंट सेम है, यानी कि ये दो पैरेलल प्लेन दे रखा है। तो पैरेलल प्लेन अगर मैं मानूं तो a x plus b y plus c z, इसको अगर मैं डी वन बोल दूं और ये मैं डी टू बोल देता हूँ, तो ये दो पैरेलल प्लेन है, इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो हमारा क्या होता है, तो D one minus D two का मैग्नीट्यूड अपॉन यहाँ पे होता है a square plus b square plus c square, ठीक है। तो ये हमारा डिस्टेंस होता है दो पैरेलल प्लेन के बीच का, ठीक है। तो ये हमारा डिस्टेंस होता है। तो सिमिलरली यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अगर मैं इन दोनों के बीच का निकालूं या डी बोल दूं उसको तो, तो डी हमारा हो जाएगा, देखो c one minus of c one minus of minus c two, okay, और अपॉन यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, तो अंडर रूट, ठीक है, थ्री का स्क्वायर डेट इज नाइन, ठीक है, फोर का square that is sixteen plus five का स्क्वायर डेट इज ट्वेंटी फाइव। देखो ये थ्री फोर फाइव हमारे ए बी सी थे, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो क्या आ गया हमारा, और डिस्टेंस हमें किसके इक्वल दे रखा है, टू रूट टू के, ओके। तो ये टू रूट टू आ गया। तो यहाँ से देखो ये क्या आ गया, c one plus c two का मॉड अपॉन यहाँ पे क्या आ जाएगा, five root two is equal to two root two, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, तो c one plus c two का मॉड हमारा क्या आ गया यहाँ से, तो ये, ये हमारा देखो ये क्या आ गया ट्वेंटी के इक्वल, ठीक है। तो ये ट्वेंटी बन गया। अब देखो c one plus c two हमारे ट्वेंटी ही हो सकते हैं, ठीक है, प्लस माइनस अगर अपन बोलें तो यहाँ पे माइनस नहीं कंसिडर करूंगा, क्यों, तो देखो ये सिर्फ हमारा पॉजिटिव ही पॉसिबल है, क्यों, क्योंकि हमारा सी वन और सी टू क्या है, होल नंबर है, ठीक है। तो होल नंबर हमेशा पॉजिटिव होंगे, तो सी वन और सी टू हमारे जो कंबाइन होके आएंगे वो पॉजिटिव में ही आएंगे, यानी ट्वेंटी आएंगे, ठीक है। अब देखो c one plus c two अगर मेरा ट्वेंटी है तो इसके नंबर ऑफ ऑर्डर पेयर मेरे को निकालने की नंबर ऑफ सॉल्यूशन कितने होंगे एक तरह से, तो number of solutions, number of solutions, ठीक है, तो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस वो क्या हो जाएंगे। देखो अगर मेरा यहाँ पे हो x plus y is equal to मान लो यहाँ पे m के इक्वल है, ठीक है, तो इसके नंबर ऑफ सॉल्यूशन अपन कॉम्बिनेशन या परमुटेशन कॉम्बिनेशन से कैसे लिखते हैं, तो इसका फार्मूला क्या होता है हमारा, तो n plus r minus one c r minus one, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो n हमारा क्या है, तो देखो n हमारा होता है यानी कि ये जो m का वैल्यू यानी कि दिस इज इक्वल टू क्या है, तो m प्लस r हमारा क्या होता है, तो नंबर ऑफ यहाँ पे टर्म्स कितने हैं, तो x प्लस वाई दो टर्म है, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू माइनस वन और यहाँ पे टू माइनस वन, ठीक है। तो इसी तरह से इसका जो नंबर ऑफ सॉल्यूशन होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, तो देखो यहाँ पे हमारा जो m के जगह है वो क्या है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी, ठीक है, और हमारे नंबर ऑफ़ टर्म यहाँ भी टू है तो टू माइनस वन और सी टू माइनस वन, ठीक है। तो ये क्या आ गया हमारा, तो twenty one C one, okay. तो ये किसके इक्वल आ गया यहाँ से, तो ट्वेंटी वन सी वन का मतलब क्या, ट्वेंटी वन अपॉन यहाँ पे देखो एन सी आर का मतलब क्या होता है, एन का फैक्टोरियल अपॉन आर का फैक्टोरियल और एन माइनस आर का फैक्टोरियल, ये होता है। तो यहाँ से हमें क्या आ जाएगा, ट्वेंटी वन का फैक्टोरियल, ठीक है। और इसको मैं क्या लिखूंगा, तो यहाँ पे वन का फैक्टोरियल फिर ट्वेंटी का फैक्टोरियल, यानी कि ट्वेंटी वन इंटू ट्वेंटी का फैक्टोरियल डिवाइड बाय ट्वेंटी का फैक्टोरियल, क्योंकि वन का फैक्टोरियल वन होता है, तो ये इससे कैंसिल आ गया ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गया ट्वेंटी वन के इक्वल। तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन हमारे ट्वेंटी वन है, यानी कि ऑर्डर पेयर हमारे कितने पॉसिबल है, तो M का वैल्यू that is twenty one, ठीक है। तो हमें पूछा M बाय सेवन का वैल्यू बताओ, यानी कि twenty one upon seven that is three, तो हमारा आंसर है थ्री। Thank.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।